हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं रवि कुमार आपका दोस्त आपके लिए लेकर आया हूँ noun की सेकंड क्लास। और ये जो क्लास रहेगी दोस्तों, ये बेसिकली आपकी फर्स्ट क्लास के ऊपर ही डिपेंड है, क्योंकि अगर noun को आपको आइडेंटिफाई करना है अच्छे तरीके से, noun को अगर आइडेंटिफाई करना है और उसको अच्छे तरीके से सीखना है तो noun के हर पहलू को हमें जानना होगा। दोस्तों जैसा कि मैंने यहाँ पर लिखा है, पांच सेंटेंसेस हैं, छोटी सी वीडियो रहेगी बिल्कुल, और जिस भाई को लास्ट वीडियो थोड़ी बहुत समझ नहीं आई हो तो यहाँ से वो क्लैरिटी आ जाएगी बिल्कुल। अगर उस वीडियो के अंदर थोड़े बहुत आपको डाउट हैं तो यहाँ बिल्कुल क्लैरिटी आ जाएगी। दोस्तों noun, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि noun is a naming word, noun is a naming word. और ये नाम किसका हो सकता है भाई? ये किसी person, place, thing and facts. Facts को अगर हम एक्सपेंड करते हैं तो F stands for feeling, A for action, Q for quality and S stands for state. तो दोस्तों कुल मिलाकर ये noun की डेफिनेशन होती है कि noun is the name of a person, place, thing, feeling, action, quality and state. तो पांच सेंटेंसेस आपके सामने हैं, आपको noun को पहचानना है। noun को पहचानने का तरीका आपको पता ही है पहले से ही कि कोई भी शब्द जो हमें व्हाट का, हु का या साथियों हुम का रिप्लाई करता है वो सेंटेंसेस के अंदर noun होते हैं, वो शब्द सेंटेंसेस के अंदर noun होते हैं। हु और हुम दोनों ही सिर्फ पर्सन के लिए यूज होते हैं दोस्तों। हु होता है सब्जेक्टिव केस, हुम रहता है आपका ऑब्जेक्टिव केस, यानी वर्ब इनके बीच रहती है, आगे अगर आएगा तो हु का रिप्लाई करेगा, वर्ब के पीछे अगर आता है कोई पर्सन का नेम तो वो आपको हुम का रिप्लाई करेगा। जैसे मैं लिखूं Rita loves Sunny, Rita loves Sunny, ठीक है। यहाँ noun को पहचानिए दोस्तों, सनी को नहीं देखना है कि वो कितना लकी है, हो सकता है वो अनलकी भी हो ना, हमें देखना है noun को, राइट। तो रीटा हमें किसका रिप्लाई करेगा भाई? हु का, क्योंकि सब्जेक्टिव केस है, वर्ब से पहले है, राइट। और सनी किसका करेगा भाई? हुम का।
पर्सन का नेम है लेकिन वर्ब के बाद है, तो सनी यहां पर किसका रिप्लाई है? हुम का। तो ये छोटी सी बात हमने जानी। अब आइए दोस्तों, हमें ये पहचानना है noun को तो आप आसानी से पहचान सकते हैं, लेकिन हमें ये पहचानना है कि ये इनमें से पर्सन का नेम है, प्लेस है, थिंग है, फीलिंग है, एक्शन है, क्वालिटी है या फिर स्टेट है, राइट। आइए फर्स्ट सेंटेंस आपका कहता है लाफ्टर रिड्यूसेस स्ट्रेस। हम क्वेश्चन करते हैं भी व्हाट रिड्यूसेस स्ट्रेस, आपने कहा लाफ्टर, राइट। तो लाफ्टर डेफिनेटली यहां पर noun है आपका। अब क्या लाफ्टर किसी पर्सन का नेम है? बिल्कुल नहीं। प्लेस का नेम है? बिल्कुल नहीं। थिंग का नेम है? बिल्कुल नहीं। तो फीलिंग है? बिल्कुल भी नहीं। क्वालिटी है? नहीं। स्टेट है? नहीं। आपका क्या बचा? एक्शन, ठीक है। क्योंकि अगर आप लाफ वर्ड के साथ में टी ई आर सफिक्स करते हैं तो आपका बनता है लाफ्टर। तो यहां पर बात एक्शन की है, राइट। नेक्स्ट है भाई लाफ्टर रिड्यूसेस व्हाट, व्हाट का रिप्लाई कर रहा है स्ट्रेस, तो डेफिनेटली क्या है भाई? noun है। अब इन सातों में से क्या है ये? इन सातों में से ये दोस्तों किसी की मानसिक स्थिति होती है यानी स्टेट होती है, राइट। इस रिड्यूस को देखते हैं तो ये आपकी वर्ब है, राइट। ये क्या है आपकी वर्ब है, जिसका मतलब होता है टू डिक्रीज। नेक्स्ट चलते हैं बेटा, what is the best policy, आपने कहा ऑनेस्टी, डेफिनेटली क्या है भाई? noun है, ठीक है। कौन सी कैटेगरी का noun है ये? तो सीधे सीधे दिख रहा है आपको, क्या है भाई? किसी की क्वालिटी है। यस, ऑनेस्टी, डिसऑनेस्टी, ठीक है, ये किसी की क्या होती हैं? क्वालिटीज होती हैं। Honesty is what, honesty is what, आपने कहा पॉलिसी, पॉलिसी रिप्लाई देता है व्हाट का, ठीक है। तो पॉलिसी यहां पर noun है, लेकिन कौन सा noun है जरा पहचान कर बताओगे मुझे? यस, प्रॉब्लम होगी आपको, पहचान कर बताएंगे कि कौन सा noun है ये, ठीक है। देखो किसी चीज को सीखना है तो बिल्कुल उसकी जड़ से उसको सीखें, और हम आपको यहाँ पर जड़ बता रहे हैं बिल्कुल हर टॉपिक की। तो दोस्तों जो पॉलिसी यहाँ पर है, पॉलिसी के अंदर आप क्या करते हैं? पॉलिसी के अंदर आप करते हैं, ठीक है, पहले ये कीजिए, उसके बाद ये करना है, फिर हमें ये करना है, फिर हमें वो करना है, ठीक है। यस, हम क्या करते हैं, बात है करने की, और बात करने की है तो आपको फिर पता ही है अभी करने के लिए हमारे पास में क्या होता है, एक्शन। तो एक्शन इसके अंदर रहता है। रवीना, यस, रवीना स्ट्रेस्ड, तो हु स्ट्रेस्ड, मैंने कहा रवीना, राइट। अब स्ट्रेस यहां पर क्या था भाई, एक noun है, क्योंकि व्हाट का रिप्लाई हमें ये दे रहा है, लेकिन यहां जो स्ट्रेस्ड है दोस्तों, स्ट्रेस, स्ट्रेस्ड, स्ट्रेस्ड, तो जो फॉर्म होती है, जो फॉर्म होती है इंग्लिश के अंदर वो सिर्फ वर्ब की ही होती हैं। तो यहाँ पर ये एक वर्ब है, ठीक है, वर्ब है बेटा। सेकंड फॉर्म यहाँ पर ये है, ठीक है, सेकंड फॉर्म यहाँ पर ये है। नेक्स्ट हम चलते हैं, व्हाट इम्प्रूव्स हेल्थ, तो व्हाट का रिप्लाई रनिंग ने दिया, डेफिनेटली noun है। कौन सा noun है भाई, अब तो आप समझ ही गए होंगे। जब आप रन के साथ में जोड़ोगे आईएनजी, सफिक्स करोगे आईएनजी, तो एक चेंजिंग और इसके अंदर होती है दोस्तों, ठीक है, कि यहाँ पर आप जब करते हो तो डबल एन हो जाता है, तो इस चेंजिंग को हम इंग्लिश के अंदर कहते हैं इनफिक्स। इसको क्या कहते हैं, इनफिक्स। जब स्पेलिंग के अंदर कुछ चेंजिंग आती है तो उन चेंजिंग को कहा जाता है इनफिक्स, राइट। आगे बढ़िए, रनिंग इंप्रूव्स व्हाट, आपने कहा हेल्थ। हेल्थ कौन सा noun है, हेल्थ है आपका स्टेट, ये किसी भी इंसान की स्टेट है। नेक्स्ट चलिए बेटा, व्हाट क्योर्स अ पर्सन, आपने कहा लव। भाई प्यार हर इंसान का इलाज कर देता है, लव क्योर्स अ पर्सन, ठीक है। तो लव यहां पर क्या है भाई, डेफिनेटली एक फीलिंग है, ठीक है, ये फीलिंग तो हम आप हर कोई लेता है, है ना। लव क्योर्स अ पर्सन, हमने कहा लव क्योर्स हुम, हुम का रिप्लाई है पर्सन, तो ऑब्जेक्टिव केस में है दोस्तों, noun है, ठीक है। तो मैं, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो बड़ी अच्छी लगी होगी, और जिस भी भाई बहन के लास्ट वीडियो में कुछ डाउट्स रहे होंगे छोटे मोटे, वो डाउट्स भी इस वीडियो ने क्लियर कर दिए होंगे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इन वीडियोस को देखें, दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए, और आपको वास्तव में ही पसंद आती हैं तो इनको लाइक करें और कमेंट करें, शेयर जरूर करें साथियों। आपके शेयरिंग से हमें मोटिवेशन मिलती है और हम आपके लिए और अच्छी-अच्छी जो क्लासेस हैं वो लेकर आते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।